Amoebic dysentery होती क्या है? क्या ये और आपके loose motions one and the same thing होते हैं? बिल्कुल भी नहीं। ये Amoebic Dysentery बहुत डिफरेंट है। सबसे पहले तो ये कॉज होती है एक आपके प्रोटोजोअन से। कौन से से जानना है तो फटाफट सब्सक्राइब करो, वीडियो को देखो ताकि पता चल जाए। हाय, I am Mridulika. हम बात कर रहे हैं human health and diseases chapter की। आज जो हम डिजीज़ देखने जा रहे हैं वो है आपकी Amoebic Dysentery. सी जनरली जब हम डिसेंट्री की बात करते हैं या कॉमन भाषा में बोलते हैं तो लोग काफ़ी हद तक इसको कंफ्यूज करते हैं विद लूज मोशंस या इवन कॉलेरा या अलग-अलग चीज़ों से। बट Amoebic Dysentery, जिसको हम Amoebiasis भी कहते हैं, जिसको हम Amoebiasis भी कहते हैं, ये कहीं ना कहीं, अ, कई गुना ज़्यादा खतरनाक होती है, परेशान बहुत करती है। हालांकि इलाज तो है, ट्रीटमेंट है, बट अगर प्रोलॉन्ग है तो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा दिक्कत होने के चांसेस होते हैं। सो, होता क्या है, लेट्स स्टार्ट अगेन। Amoebiasis या फिर आपकी Amoebic Dysentery, ठीक है, इसको हम दूसरा नाम भी लिख देते हैं ताकि बिल्कुल भी कंफ्यूजन जो है वो ना हो, ठीक है, Amoebic dysentery, right. Now when I talk about amoebic dysentery या इसका नेक्स्ट Amoebiasis का कॉजेटिव एजेंट जो है वो है आपका एक प्रोटोजोअन, ठीक है, जिसका नाम है Entamoeba Histolytica, Entamoeba Histolytica, ठीक है। अब ये Entamoeba Histolytica जो होता है, जैसे मैंने कहा कि दिस इज अ प्रोटोजोअन, ठीक है, ये पाया कहाँ जाता है या फिर ये जो पूरा इन्फेक्शन है जिसकी हम बात कर रहे हैं वो होता कैसे है। ये वाला जो इन्फेक्शन है कहीं ना कहीं हमको ये समझना है कि दिस अकर्स या फिर ये होता है आपके फीसेस के कंटामिनेशन वाले फूड से, ठीक है, फीसेस Contaminated Food या फिर वाटर से। नाउ व्हाट हैपेंस, अगेन वही प्रॉब्लम, अगर आप टॉयलेट करने या एक्सक्रीटा जो है या आपकी जो फीसेस हैं अगर आप खुले में करेंगे तो ये प्रॉब्लम्स रहेंगी, इस टाइप की जो प्रॉब्लम्स हैं वो रहेंगी। होता क्या है, अगर कोई person who is infected with this, जिसको ऑलरेडी Amoebic Dysentery है और वो खुले में यानी कि ओपन एरिया में जाके, अ, फीसेस पास करता है, एक्सक्रीट करता है या फिर जिसको हम कहते हैं खुले में शौच करता है, होगा क्या, जो उसके फीसेस हैं या जो उसका एक्सक्रीटा है या जो ऐसा मैटर है उस पे आके हमारे एनिमीज में से जो एक प्रोमिनेंट है हाउस फ्लाइज, वो आके बैठेंगी, इनका काम ही है गंदगी पे जाना, इनका काम ही है गंदगी वाली जगह पे जाना। ये वहाँ जाएंगी, ठीक है, उस पे बैठेंगी। कई बार ऐसा होता है कि इसका प्रोटोजोअन जो है, जो मैंने कहा है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ मैं लिख दे रही हूँ आपका कि this is a protozoan, confuse नहीं होना है, ठीक है। ये जो है आपका, ये हाउस फ्लाइज के पैरों में लग जाएगा। हाउस फ्लाइज के पैरों में ये जैसे ही लगेगा, ठीक है, हाउस फ्लाइज यहाँ से उड़ के कहाँ जाएंगी, या तो पीने के पानी पे या फिर इनको और फूड चाहिए होगा तो उसकी तलाश में। अच्छा, मक्खी जब ऐसी गंदी जगहों पे बैठती है ना, तब उसको खुद को फील होता है कि वो गंदी हो गई है, तो हमेशा अपने हाथ इस तरीके से मलती रहती है, पैर ही कह लीजिए, ठीक है, पैर इस तरीके से जो है वो रब करती रहती है। अब ऐसे में अगर उसके लेग्स पे आपका Entamoeba Histolytica लगा है और वो पीने के पानी या खाने पे बैठी हुई है, and if she is rubbing the legs, यानी वो कहाँ गिर रहा है, या तो पानी पे या फिर आपके खाने पे। अब जब पानी पे या खाने पे वो गिरेगा, सो ऑब्वियसली है कि जो आपका फूड या वाटर जो है वो उससे कंटामिनेट हो गया है। अब फूड एंड वाटर कंटामिनेटेड जो है, कोई अगर हेल्दी इंडिविजुअल इसको कंज्यूम करता है, ठीक है, कोई हेल्दी इंडिविजुअल अगर इसको कंज्यूम करता है, इसका अगर कंजम्पशन होता है, तो कहीं ना कहीं उसके अंदर भी आपका जो पॉजिटिव एजेंट है वो चला जाएगा। अब जब इसके अंदर, हेल्दी इंडिविजुअल के अंदर ये आ गया है, तो प्रॉब्लम्स तो स्टार्ट होंगी। सबसे पहले तो ये अफेक्ट क्या करता है, ये अफेक्ट करता है आपकी इंटेस्टाइन्स, ठीक है, आपकी इंटेस्टाइन इफेक्ट होंगी। अगर symptoms की मैं बात करूं तो मैंने पहले भी कहा था, these are not your loose motions, ये लूज मोशंस नहीं है बेटा आपके, ठीक है। उल्टा इसके जो मेन आपका कहूँगी सिम्टम वो है आपका कॉन्स्टिपेशन, ठीक है, यानी कि जो आपका एक्सक्रीटा है, जो आपका फीकल मैटर है, जो आपका स्टूल्स हैं, वो पास नहीं होते हैं, ठीक है। बहुत ज़्यादा स्टमक एक होती है, यानी कि पेट बहुत ज़्यादा दुखता है। क्रैम्प्स आते हैं। क्रैम्प्स को हिंदी में क्या कहते हैं? क्रैम्प्स को हिंदी में मरोड़ कहते हैं, ठीक है, कि आपके पेट में बहुत मरोड़ बनती है। कॉन्स्टिपेशन अगर होगा तो आपके पेट में मरोड़ बनना स्वाभाविक है, वो होना ही होना है, ठीक है। इसके अलावा अगर जब स्टूल पास भी होता है, ठीक है, तो उसमें बहुत ज़्यादा म्यूकस होगा आपका, प्लस आपके ब्लड क्लॉट्स भी हो सकते हैं, ठीक है, क्योंकि कॉन्स्टिपेशन अगर जब ज़्यादा होता है तो आपका स्टूल जो है, यानी जो आपका एक्सक्रीटा मैटर जो है, वो हार्ड हो जाता है, और जब ऐसे हार्ड स्टूल्स पास होते हैं तो ब्लड भी आपका कहीं ना कहीं निकलता है इंटरनली, और वो ब्लड क्लॉट्स भी निकलेंगे। सो इस तरीके से आपका जो कहीं ना कहीं पूरा सिस्टम जो है, डाइजेस्टिव सिस्टम, वो हैम्पर होता है। इसीलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप जो भी खाना खाएं या जो आप पानी पिएं वो ढका हो या पैक्ड हो।
इसीलिए जब आप कहीं ट्रैवल कर रहे होते हो तो हमेशा हम लोग जब छोटे होते हैं ना, और, अ, स्पेशली जब ट्रेन से ट्रैवल कर रहे होते हैं ना, बड़ा खुशबूदार फूड आता है, तो मम्मी पापा हमेशा मना कर देते हैं कि नहीं ये खाना नहीं खाना है, नहीं खाना है। बड़ी गुस्सा भी आती है कि यार ये खाना क्यों नहीं खाने दे रहे हैं। रीज़न यही है, हाइजीन मेंटेन नहीं होगी, फूड कंटामिनेट होगा। इनफैक्ट अभी रिसेंटली हम लोग बात कर रहे थे, हम टीम में आपस में बात कर रहे थे, तो देयर वाज दिस आर्टिकल जहाँ पे कहा गया था कि जैसे जैसे आप स्ट्रीट फूड की तरफ जाते जाते हो, जो जितना लोअर लेवल पे आप स्ट्रीट फूड पे जाते हो, उतना ज़्यादा आपका फीसेस या फीकल मैटर जो है वो मिक्स होता जाता है, यानी उनका अमाउंट जो है वो आपके स्ट्रीट फूड में ज़्यादा दिखता जाएगा आपको। ठीक है, सो ये बहुत ज़्यादा एक चिंताजनक बात है कि भाई आपका एक्सक्रीटा जो आपका फीकल मैटर है वो आपके फूड या वाटर में आ रहा है। And this is a reason कि आपको ये नहीं खाने चाहिए। दिस इज़ अ रीज़न कि आपको स्ट्रीट फूड अगर आप खा रहे हैं तो भी थोड़ा बहुत तो मेक श्योर करिए कि वो हाइजीनिक हो। घरों में आप देखते होंगे कि मम्मी आपका खाना फटाफट जैसे ही बनता है वैसे ही ढकती हैं, पानी हमेशा ढके हुए बर्तन में रखती हैं या फिर बॉटल्स में फिल करके रखती हैं, ताकि उन पे कोई भी जो इस टाइप के ऑर्गेनिजम्स हैं ना बैठ पाएँ। Houseflies, cockroaches, mosquitoes, these are your vectors, and vectors will definitely carry some or the other kind of organism जो आपको पैथोजन लगे। सो, इसीलिए बहुत ज़रूरी है समझना कि खाना हमेशा ढका हुआ खाना चाहिए, पानी हमेशा बंद पीना चाहिए। And this is the reason कि आपको ये सारी चीज़ें पढ़ाई भी जा रही हैं। ठीक है, सो ये था आपका Amoebiasis. आई होप क्लियर होगा। एक बार रीड लगा लेंगे, रीड कर लेंगे, एक बार क्वेश्चंस कुछ सॉल्व कर लेंगे, स्पेलिंग ध्यान दे दीजिएगा Entamoeba Histolytica की, आपका ये छोटा सा कॉन्सेप्ट रेडी हो गया है। ठीक है, तो चलिए I will see you soon with another video जो कि आएगा आपके अब वर्म्स की तरफ हम बढ़ रहे हैं। नेक्स्ट वीडियो होगा एस्करिस से related, so do not miss it on. Subscribe करिए, बेल आइकन प्रेस करिए। I will see you soon. Keep reading, keep solving questions. Take care. Thank you.